Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम 10 मई तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि आज हम हिमाचल प्रदेश के बारे में काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेंगे स्टैटिक जी के, ठीक है, एक एमसीक्यूज के तौर पर। साथ ही फ्रेंड्स, अगर आप लोग नहीं जानते कि लोन रिस्ट्रक्चरिंग का मतलब क्या है तो ये भी हम एक क्वेश्चन के थ्रू समझेंगे। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा कि आप हमारी वन ईयर की मेंबरशिप अवेल कर सकते हैं, जिसके अंतर्गत आपको चैनल पर अपलोड होने वाली current affairs video PDF format में मिल जाएगी। इसके लिए आप टू फोर्टी नाइन रुपीज़ पे कर सकते हैं और ये मेंबरशिप आपकी एक साल के लिए वैलिड रहेगी। इसमें आपको daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली पीडीएफ प्रोवाइड कराई जाती है। साथ ही जो भी हम टॉपिक वाइज वीडियोस बनाते हैं, जैसे कि appointments, obituaries, days and themes, books and authors, important committees, IIT related related videos जो हम बनाते हैं, इन सब की पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। तो मेंबरशिप पाने का लिंक आपको इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। कोई भी आपकी क्वेरी हो, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। पर्वतधारा योजना के तहत किस राज्य में वन तालाबों का निर्माण किया जा रहा है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. Under the Parvatdhara scheme forest ponds are being constructed in Himachal Pradesh. देखिए, ग्राउंड वाटर की कमी जैसी समस्याओं को हल करने और वर्षा जल के संरक्षण के लिए हिमाचल प्रदेश सरकार फॉरेस्ट पॉन्ड्स का निर्माण करेगी। 20 करोड़ रुपए के बजट से वाटर सोर्सेज को रिजुनेट किया जाएगा, यानी फिर से उन्हें चालू स्थिति में लाया जाएगा। अब जानते हैं हिमाचल प्रदेश के बारे में। हिमाचल प्रदेश के गवर्नर बंडारू दत्तात्रेय हैं। यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं जयराम ठाकुर और शिमला यहाँ की कैपिटल है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क और पिन वैली नेशनल पार्क, ये दोनों ही नेशनल पार्क हिमाचल प्रदेश में है। साथ ही Churdhar wildlife sanctuary, Dhauladhar wildlife sanctuary, Kanwar wildlife sanctuary, Chandratal wildlife sanctuary, ये सभी हिमाचल प्रदेश में है और आपके स्टैटिक जीके के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि महाराणा प्रताप सागर, जिसे कि पोंग रिजर्वायर भी कहते हैं या फिर पोंग डैम लेक भी कहते हैं, ये एक रामसर वेटलैंड है और ब्यास रिवर पर स्थित है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि रेणुका वेटलैंड, ये भी एक रामसर वेटलैंड है और हिमाचल में है। साथ ही ये इंडिया का स्मॉलेस्ट रामसर वेटलैंड है और भारत का लार्जेस्ट रामसर साइट कौन सी है, यानी रामसर वेटलैंड है सुंदरबंस, जो कि भारत के वेस्ट बंगाल और बांग्लादेश में है। चंद्रताल, ये भी रामसर वेटलैंड है और हिमाचल प्रदेश में है। साथ ही अगर हम बात करें हिमाचल प्रदेश से जो जीआई टैग प्रोडक्ट्स हैं तो इनमें कुल्लू शॉल, कांगड़ा टी, चंबा रुमाल, किन्नौरी शॉल, कांगड़ा पेंटिंग्स, हिमाचली काला जीरा और हिमाचली चुल्ली ऑयल, ये सभी इसमें जो है लिस्टेड हैं। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि 8 जुलाई 2008 को यूनेस्को ने कालका शिमला रेलवेज को mountain railways of India world heritage site की लिस्ट में ऐड किया था।
और फ्रेंड्स ये भी आप याद रखिएगा, मुख्यमंत्री सेवा संकल्प हेल्पलाइन 1100 ये किस स्टेट से संबंधित है? हिमाचल प्रदेश से संबंधित है। इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसने छात्रों और अभिभावकों के लिए Dost for life mobile application launch किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So CBSE launched Dost for life mobile app for students and parents. CBSE का मतलब है central board of secondary education. तो देखिए सीबीएसई ने छात्रों के मानसिक स्वास्थ्य के लिए CBSE Dost for life app launch किया है। ये ऐप कक्षा 9 से 12 तक के छात्रों के लिए उपलब्ध है ताकि उन्हें मानसिक स्वास्थ्य को ठीक रखने में मदद मिल सके। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि सीबीएसई के चेयरपर्सन है मनोज आहूजा। किस राज्य में मियाँ का बाड़ा स्टेशन का नाम बदलकर महेश नगर कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर होगा option C. So in Rajasthan Mian ka Bada station has been renamed as Mahesh Nagar. साथ ही फ्रेंड्स यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ये जानना चाहिए कि अगर कोई भी स्टेट अपने यहाँ कोई विलेज हो या टाउन हो या कोई सिटी हो या रेलवे स्टेशन हो, अगर इसका नाम बदलना चाहता है तो ये प्रपोजल होम मिनिस्ट्री को भेजा जाता है, जो सेंट्रल होम मिनिस्ट्री है उसको भेजा जाता है। उसके बाद जो होम मिनिस्ट्री है ये अप्रूव करती है, ठीक है, जो भी बाकी की सेंट्रल एजेंसीज हैं उनसे डिस्कस करने के बाद इस प्रपोजल को अप्रूव करती हैं, तब स्टेट गवर्नमेंट इस तरह से बदल सकता है। आगे बढ़ते हैं। कितने करोड़ तक के ऋण वाले व्यक्तिगत और छोटे व्यवसाय रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क 2.0 के तहत योग्य होंगे? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी। तो individuals and small businesses with loans of up to 25 crore shall be eligible under the resolution framework 2.0। बात हो रही है आरबीआई की, जो आरबीआई ने यहाँ पर अभी हाल ही में अनाउंस किया था। अब देखते हैं फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कोरोना महामारी से त्रस्त व्यक्तिगत कर्जदाता और छोटे कारोबारियों को एक बार फिर से लोन रिस्ट्रक्चरिंग यानी कर्ज पुनर्गठन की सुविधा दी है। तो इसके तहत 25 करोड़ रुपए तक के लोन का पुनर्गठन यानी रिस्ट्रक्चरिंग किया जा सकता है। देखिए फ्रेंड्स, पहले आप ये जानिए कि रिस्ट्रक्चरिंग का मतलब क्या है। इसको पढ़ते हैं, ये कटिंग मैंने ली है हिंदुस्तान न्यूज़पेपर से। देखिए, जब कोई व्यक्ति या कंपनी लोन लेती है तो तय अवधि में बैंक को ब्याज सहित चुकाना होता है। लेकिन अगर कोई विषम आर्थिक स्थिति या आपदा आ जाती है, जैसे कि फ़िलहाल आई हुई है, और लोन चुकाना मुश्किल हो जाता है क्योंकि आपकी पे कट हो जाती है, तो ऐसी स्थिति में आरबीआई लोन रिस्ट्रक्चरिंग की सुविधा देती है। मान लीजिए आपने 60 महीने के लिए कोई लोन लिया था, अब रिस्ट्रक्चरिंग के सुविधा के तहत 60 की जगह आप पैंसठ या 70 महीने तक आपको चुकाने का मौका मिलता है।
अब देखिए मैं आपको और अच्छे से समझाता हूँ। रीस्ट्रक्चरिंग देखिए तीन तरह से हो सकती है। पहले तो ये जो आपने इंटरेस्ट आपने नहीं भरा है उस इंटरेस्ट को ऐड करके आपके लोन अमाउंट को बढ़ाया जा सकता है। ठीक है, आपने इंटरेस्ट नहीं दिया तो उस इंटरेस्ट को आपके लोन में ही ऐड कर दिया जाएगा और आपकी लोन की अमाउंट बढ़ जाएगी। दूसरा ये है कि आपकी ईएमआई जो है वो घटा दी जाए लेकिन जो टेन्योर है वो बढ़ा दिया जाए। और तीसरा तरीका क्या होता है, मॉरेटोरियम पीरियड इसमें दिया जाता है, यानी आपने आपको ईएमआई नहीं भरनी है लेकिन जो इंटरेस्ट है वो एक्यूमुलेट होता रहता है, जिसे फाइनली आपको बाद में भरना जरूर पड़ता है। तो इस तीन तरह से रीस्ट्रक्चरिंग की जा सकती है। I hope आपको प-, समझ में आ गया होगा। अगर नहीं आया तो फिर से एक दो बार सुनिए, आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, प्ले स्पीड आप स्लो करके तब सुन सकते हैं। अच्छा, साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि ये जो री जो लोन रिकास्ट ये स्कीम जो आरबीआई ने अब कही है, इससे पहले फ्रेंड्स ये पिछले साल भी चली थी, ठीक है, और अब ये इसलिए 2.0 लिखा है क्योंकि इस बार फिर से आरबीआई इसमें कुछ चेंजेस के साथ आया है। तो आपको इसमें ये जानना चाहिए कि जो भी इसकी सुविधा लेना चाहते हैं तो 30 सितंबर 2021 तक ले सकते हैं और बैंक को इस 30 सितंबर के बाद भी 90 दिन का टाइम मिलेगा कि वो इसको इम्प्लीमेंट करें इस स्कीम को। और साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि देखिए 25 करोड़ की लिमिट है, ठीक है, जिनके लोन है 25 करोड़ तक के उनको ये सुविधा मिलेगी। साथ ही आपका जो लोन है वो 31 मार्च 2021 तक स्टैंडर्ड लोन होना चाहिए। तो स्टैंडर्ड लोन का मतलब क्या है, आप यहाँ से देखिए, standard loans are those that are being regularly serviced although loans continue to remain standard up to 19 days of delay beyond which it becomes sub standard और अ बैड लोन। देखिए इस तरह का लोन, मान लीजिए आपने लोन लिया है और आपकी उसकी किस्त भी बिल्कुल सही टाइम पर दे रहे हैं, लेकिन अब आपको जो है 3 महीने हो गए यानी 90 डेज हो गए हैं कि आपने जो है उसका सुचारू रूप से सही रूप से आप अपना लोन नहीं भर पा रहे हैं, तो 90 डेज तक भी आपका लोन स्टैंडर्ड लोन रहेगा, लेकिन उसके बाद आपका लोन सब स्टैंडर्ड बन जाएगा या फिर बैड लोन बन जाएगा। तो जिनके भी 31 मार्च तक लोन स्टैंडर्ड लोन है, ठीक है, तो उनके लिए ये सुविधा दी गई है। डब्ल्यू एच ओ ने किस देश की साइनोफार्म वैक्सीन को आपातकालीन स्वीकृति दी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So China's Sinopharm vaccine has been given emergency approval by the W H O. और इसमें आपको ये जानना चाहिए कि अब ये जो है पहली नॉन वेस्टर्न कंट्री द्वारा बनी गई पहली कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन बन गई है जिसे डब्ल्यू एच ओ ने अप्रूव किया है। यानी नॉन वेस्टर्न कंट्री मतलब जिसे यूरोप की, यूरोप या फिर जो और भी इधर की जो कंट्रीज़ हैं उन्होंने डेवलप नहीं किया है, ये तो एशिया का हो गया है ना, तो एशिया ने इसको विकसित किया है तो डब्ल्यू एच ओ ने इसको अप्रूव कर दिया है। तो ये पहली वैक्सीन बन गई है जो कि नॉन वेस्टर्न कंट्री द्वारा डेवलप की गई है और जिसे डब्ल्यू एच ओ द्वारा अप्रूव किया गया है। साथ ही फ्रेंड्स ये इस तरह की पहली वैक्सीन है जिसे डब्ल्यू एच ओ ने अप्रूव किया है, क्योंकि चाइना की आज तक भी कोई भी वैक्सीन इन्फेक्शियस डिजीज़ के लिए डब्ल्यू एच ओ ने अप्रूव नहीं की है। ठीक है, तो ये पहली वैक्सीन बन गई है, ये भी आप याद रखिएगा।
और इसी के साथ डब्ल्यू एच ओ ने देखिए पहले भी कई सारी वैक्सीन जो है अप्रूव कर दी है, जैसे कि फाइजर बायो एनटेक के द्वारा निर्मित जो है, एस्ट्राजेनेका द्वारा जो है, जॉनसन एंड जॉनसन और मॉडर्ना द्वारा जो भी बनाई गई है, इनको भी अप्रूव कर चुकी है। T H D C I L के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक का अतिरिक्त प्रभार किसने संभाला है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So Vijay Goel has assumed the additional charge of chairman and managing director of T H D C I L. तो एडिशनल चार्ज इन्होंने यहाँ पर संभाला है। तो T H D C India limited ये एक जो है मिनी रत्न पी एस यू है। और आपको पता होगा ये जो टिहरी डैम का आपने नाम सुना होगा, उत्तराखंड में है, टिहरी जगह पर है। तो ये भारत में जो है टॉलेस्ट डैम है, ये आपको जानना चाहिए। तो इसको यही ऑपरेट करती है। और टी एच डी सी की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर्स ऋषिकेश उत्तराखंड में है और पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है एन टी पी सी लिमिटेड। ठीक है, तो ये एन टी पी सी लिमिटेड की हॉली ओन्ड कंपनी है। भारतीय मूल के किस इम्यूनोलॉजिस्ट को प्रतिष्ठित नेशनल एकेडमी ऑफ साइंसेस के लिए चुना गया है? सो, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी। सो शंकर घोष, जो कि इंडियन ओरिजिन इम्यूनोलॉजिस्ट हैं, has been elected to the prestigious National Academy of Sciences. तो फ्रेंड्स, ओरिजिनल रिसर्च में इनके जो जो अचीवमेंट्स हैं और इनका जो कंट्रीब्यूशन है उसके लिए नेशनल एकेडमी ऑफ साइंसेज ने इन्हें 120 लोगों में शामिल किया है। और जो नेशनल एकेडमी ऑफ साइंस है ये एक नॉन प्रॉफिट इंस्टीट्यूशन है जो कि जो यहाँ के प्रेसिडेंट रहे हैं अब्राहम लिंकन, ठीक है, उनके साइन द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। मुंबई में जन्मे या जन्मी किस शिक्षाविद ने शेख जायद बुक पुरस्कार जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So Mumbai born academician doctor Tahera Qutubuddin won the Sheikh Zayed book award. देखिए तो ये जो हैं, जो डॉक्टर ताहिरा हैं, ये यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो में अरेबिक लिटरेचर की प्रोफेसर हैं और इन्हें जो है शेख जायद बुक अवार्ड मिला है, जिसे कि आप अरब वर्ल्ड का नोबेल प्राइज़ कहते हैं। और किस बुक के लिए मिला है? Arabic oration art and function, ये इनकी बुक है, इसके लिए इन्हें ये प्राइज़ मिला है। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा सेशन पसंद आ रहा है तो लाइक भी करते रहा कीजिए। मे फ्लावर 400 क्या है? तो सही आंसर होगा option B. So Mayflower 400 ये एक फर्स्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शिप है और इसको किसने बनाया है? प्रोमेयर, ये एक मैरीन रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, इसने आईबीएम के साथ मिलकर इसको डेवलप किया है। क्या है ये? वर्ल्ड की फर्स्ट इंटेलिजेंट शिप और ये फर्स्ट अनमैंड वेसल है जो कि अटलांटिक ओशियन में नेविगेट करेगा। ठीक है, तो इसमें कोई भी व्यक्ति मौजूद नहीं है, अनमैंड है ये वेसल। और आपको बता दें इसका काम क्या होगा, ये एक्वेटिक एनिमल्स जो समुद्र में रहते हैं उनको ट्रैक करेगी, साथ ही जो वाटर में प्लास्टिक वगैरह का जो कचरा रहता है उसको देखेगी और जो मैरीन पोल्यूशन है उस सभी का डेटा ये जुटाएगी।
किस video sharing social networking platform ने शोजी चेवास को नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ नियुक्त किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So TikTok, which is a famous video sharing social networking platform, has appointed Suzy Chevas as the new chief executive officer. जानते हैं इनके बारे में। सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी है कि ये सिंगापुर के हैं, ठीक है। यूएस के यूएस के साथ जो विवाद हो रहा है तो उसके तहत ही आप समझ सकते हैं कि इन्होंने सिंगापुर के इन व्यक्ति को ये अपॉइंट किया है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर अपॉइंट किया है। और ठीक है, और आपको बता दें कि इसमें और क्या जान सकते हैं हम इसमें, हाँ ये जान सकते हैं कि जो टिकटॉक है इसको चाइना में बोलते हैं डोइन, इस नाम से इसको जाना जाता है, ठीक है। बाकी कंट्रीज़ में तो टिकटॉक के नाम से जाना जाता है। और इसकी जो पेरेंट कंट्री है, जो इसकी ओनर है, ये है बाइट डांस। तो चाइना में इसका हेडक्वार्टर्स है, ठीक है, बीजिंग में, ये आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसने चेस्ट एक्सरे में कोविड का पता लगाने के लिए एटी मैन ए आई नामक एक ए आई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उपकरण विकसित किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So DRDO has developed an AI tool named AT Man AI for COVID detection in chest X-rays. तो चेस्ट एक्सरे जो है इस तरह का एक पता किया है जिससे कि कोविड नाइन्टीन डिजीज़ का पता चल जाएगा। तो इस तरह की ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एल्गोरिदम इन्होंने डेवलप किया है जिसका नाम है एटी मैन ए आई। और किसने डेवलप किया है? डीआरडीओ का जो centre for artificial intelligence and robotics, इसने किया है। कभी कभी फ्रेंड्स ऑप्शंस में इस तरह से भी आ सकते हैं कि डीआरडीओ ना दिया गया हो, केवल ये नाम दिया गया हो। इस तरह की चार पांच लैब जो डीआरडीओ की आपकी ऑप्शन में दी जा सकती हैं, तो उसमें आपको ये याद रखना होगा, ठीक है friends. Centre for artificial intelligence and robotics इसने किया है। डीआरडीओ की बात करें तो चेयरमैन है जी सतीश रेड्डी। फाउंडेड कब स्थापना हुई थी? उन्नीस सौ अट्ठावन में, और हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। अब देख लेते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. M K Stalin is the CM of which state? Tamil Nadu. Seema Bisla is associated with which sport? Wrestling. UK and India will double their trade by which year? 2030. The Golden Beach which got blue flag certification is in which state? Puri, Odisha. Centre for Cellular and Molecular Biology is located in which state? Hyderabad, Telangana. और आप में से कई सारे एस्पिरेंट्स ने पांचों क्वेश्चंस के आंसर काफ़ी खूबसूरती से दिए हैं। कुछ एस्पिरेंट्स ने एक क्वेश्चन का आंसर भी दिया है, तो आप इसी तरह से पार्टिसिपेट करते रहिए, ठीक है। अब देख लेते हैं आज के assignment questions. Rupsi airport is in which state? Who is known as the Bard of Bengal?
Headquarters of ZTE Corporation is located in which country? Rose Bowl और Ageas Bowl Stadium is located in which country? Where is the headquarters of International Committee of the Red Cross ICRC located? देखिए सभी क्वेश्चन जो है चर्चा में है, फिफ्थ भी चर्चा में है हाल ही में, फोर्थ भी चर्चा में है, थर्ड भी चर्चा में है और सेकंड भी चर्चा में है। फर्स्ट वाला आप समझ सकते हैं कि ये फ़िलहाल न्यूज़ में नहीं है, ये एक स्ट्रैटेजी के है, लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस एयरपोर्ट्स आपसे पूछ ले जाते हैं, जो लोकल एयरपोर्ट्स होते हैं ये भी पूछ ले जाते हैं। तो इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर से बताया कीजिए। और साथ में आप सभी current affairs funda को फ्रेंड्स टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन कर लें। यहाँ पर हम आपको रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें, अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.